घर के काम तो हम सभी करते हैं और उन्हें समय पर ख़त्म करने की भी कोशिश करते हैं, लेकिन अक्सर हम फेल हो जाते हैं और पूरा दिन काम करते करते निकल जाता है, जिससे कि हम बहुत ही ज़्यादा परेशान फील करते हैं, स्ट्रेस फील करते हैं। नमस्ते friends, welcome back to my channel. दोस्तों, कैसे हम अपने काम को समय पर निपटाएं, कैसे अपने लिए बहुत सारा समय बचाएं, आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं। जो समय हम निकालेंगे, बचाएंगे, उसे हम किसी भी तरीके से इफ़ेक्टिव वे में यूज़ कर सकते हैं। ये ध्यान रखिए, जब भी आप सब्जियां लेकर आते हैं वीकली, तो उन्हें तभी के तभी कट करके रख दीजिए जो सब्जियां काट कर रखने वाली हैं। जो छील कर रखने वाली हैं उनको छील कर रख दीजिए, जिन्हें काट के रख सकते हैं उन्हें आप काट के रख दीजिए। और ये भी ध्यान रखिए कि जैसे कि हरी मिर्च है, टमाटर है या फिर कोई भी ऐसी सब्ज़ी है जो वॉश करके रखनी है, तो उसे भी वॉश करके आप उसी समय पर रख दीजिए। इससे क्या होगा, नंबर एक, इससे आपको एक तो बार-बार उन्हें वॉश करने की जो हेडेक होती है, भागदौड़ होती है, वो नहीं होगी। नंबर दो, आपका टाइम बचेगा। जो टाइम आप काटने में या फिर धोने में निकालेंगे वो आपने एक बार में ही कर दिया है और अब आपको बस वो चीज़ें निकालनी है और यूज़ करनी है। दो फ़ायदे इस चीज़ के हो गए हैं। तो ऐसे टमाटर वगैरह मैं हमेशा ही वॉश करके रखती हूँ। आप चाहें तो टोकरी में रख लीजिए जैसे मैं रखती हूँ, या फिर इस तरीके की कोई टॉवल लेकर ना उन पे फैला दीजिए। 10 से 15 मिनट लगेंगे और आपकी जो एक्स्ट्रा पानी सब्जियों के अंदर होता है ना, सब निकल जाएगा। और उसके बाद आप इन्हें किसी भी कंटेनर में, मैं तो टिफ़िन में इन्हें स्टोर करके रखती हूँ और टिफ़िन में सारी सब्जियाँ जो भी कट करी हैं उनको मैं रख देती हूँ। इसी तरीके से मैं मिर्च और धनिया पत्ता वगैरह सब ऐसे ही रख देती हूँ। इससे मॉर्निंग में जो बच्चों के लिए टिफ़िन बनाना है या खाना बनाना है तो फटाफट से हो जाता है, कोई परेशानी नहीं होती है। कई बार ऐसा होता है कि जैसे सीज़न की सब्जियां आती हैं तो उनको बनाने में बहुत आलस आता है हमें, तो उनको भी बनाने का बहुत आसान तरीका है कि उनको जब भी आपको समय मिले ना, रात में मिले, जब भी मिले, आप उसको काट के रख दीजिए। जैसे कि मैं अब बच्चों से बातें भी कर रही हूँ रात में और ये सब्ज़ी काट के भी रख दूँगी। मूली की भुजी बनाने वाले थे, नेक्स्ट डे बनाऊँगी, तो आज इसको मैं कट करके नाइट में ही रख दूँगी। नेक्स्ट मॉर्निंग मुझे बहुत आसानी होगी कि मुझे बस उसे बॉईल करना है और तड़का लगाना है, है ना। अब मैंने मॉर्निंग में उसे जब तक और काम निपटाए बॉईल करने के रख दिया और अब यहाँ पर मैं उसमें तड़का लगा दूँगी और फटाफट से आपकी सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी, है ना। अगर आप सुबह ही काटने बैठेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम आपका जाएगा और आप फिर एक हेडेक लगने लगता है, एक चीज़ को हम बोरियत समझने लगते हैं। और इस तरीके से करने से आपके पास टाइम भी बचेगा और सारे काम भी बहुत अच्छे तरीके से हो जाएंगे।
तो लीजिए, हमारी भुजी भी तैयार हो गई है और अब गर्मा गर्म चपातियों के साथ या फिर पराठे के साथ आप इन्हें एंजॉय कीजिए। तो इस तरीके से आप अपना काम कर सकते हैं। आज मैं क्लीन कर रही थी ना बच्चों की अलमारी, तो सोचा आपके साथ भी मैं शेयर कर लेती हूँ, क्योंकि अब सीज़न के जो कपड़े हैं सर्दियों के वो निकल रहे हैं और जो गर्मियों के कपड़े थे वो मुझे रखने हैं। तो ये सबसे अच्छा समय होता है सब अलमारी वगैरह को साफ़ करने का। तो मैं तो मोस्टली वैसे मंथली तो करती ही हूँ, पर डीप क्लीनिंग जो अच्छे से होती है वो मैं इस टाइम पे कर देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें जो भी न्यूज़पेपर वगैरह और शीट्स बिछा रखी थी सब हटा के अच्छे से पूरी अलमारी को वाइप कर दिया है। और नीचे के जो दो बॉक्स है ना, दो खन्ने जो हैं, यहाँ पर ना मैं न्यूज़पेपर बिछाती हूँ, क्योंकि ये जो मेरे पास शीट है ये थोड़ी कम है, इसलिए न्यूज़पेपर नीचे डाल देती हूँ और ऊपर ये वाली शीट्स मैं बिछा देती हूँ। तो अब क्या करना है कि सारे कपड़े जो भी हैं उनको अलग-अलग कैटेगराइज कर देना है कि जो तो बिल्कुल गर्मियों में पहनने वाले हैं उनको अलग, जो थोड़े से पार्टी वेयर हैं क्योंकि अब आ, शादियों का भी सीज़न है तो वो भी कपड़े अलग, और जो बच्चों के पजामे वगैरह सारे कपड़े हमें अलग-अलग कर देने हैं, जिससे कि उन्हें रखने में हमें आसानी हो। जैसे कि टी शर्ट्स अलग हैं, गर्म कपड़े अलग हैं, सभी चीज़ों को पैंट वगैरह लोअर सब अलग-अलग कर दिए हैं और अब हम ना उनको उसी तरीके से रख देंगे। इससे बच्चों को निकालने में भी आसानी होगी और सारी चीज़ें विजिबल भी रहेंगी कि भाई कितना है और आ, कौन सी चीज़ हमें ख़रीदनी भी है, तो सारी चीज़ें पता रहती हैं। इस तरीके से अलमारी को अगर आप ऑर्गेनाइज़ करेंगे ना तो आपको पता रहेगा कि कितने कपड़े हैं, कौन-कौन सा कलर भी है और कौन सा हम खरीदना चाहते हैं। तो इसी तरीके से ये सारे बॉक्स ना मैं ऑर्गेनाइज़ कर दूंगी, रख दूंगी। जो थोड़े हैवी वियर हैं, पार्टी वियर हैं, उनको ना मैं हैंगर में हैंग करके ऊपर टांग दूंगी, जो कि बहुत ही छोटी फोल्ड मैंने की है, जिससे कि नीचे का काफ़ी स्पेस हमें मिल जाए कपड़े रखने के लिए, क्योंकि अब तो सर्दियों के कपड़े निकलेंगे, बहुत ज़्यादा निकलेंगे और रखने के लिए काफ़ी स्पेस चाहिए। तो इसलिए उसको मैंने बहुत ही छोटा फोल्ड किया है कपड़ों को और यहाँ पर रख दिया है। बच्चों के जो इनर वियर होते हैं उनको भी ऑर्गेनाइज करके रखना बहुत बड़ा टास्क होता है, क्योंकि बच्चे खुद ही निकालते हैं तो अक्सर ख़राब कर देते हैं, जल्दबाजी में होते हैं मॉर्निंग में। वैसे तो फिर इसमें ना इस तरीके की बास्केट आप ले सकते हैं और इसमें आप इनर वियर रख दीजिए, सॉक्स रख दीजिए, बच्चों के हैंकी वगैरह जो भी आपको इसमें रखने हैं आप इसमें रख दीजिए। बहुत ही सही रहता है और जल्दी से ख़राब नहीं होंगे। जैसे कोई भी एक चीज़ निकालनी है तो वही निकलेगी और बाकी चीज़ें एज it is बनी रहेंगी। तो इस तरीके से आप किसी बास्केट का यूज़ कर सकते हैं और इससे अपनी अलमारी को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं।
बहुत ही अच्छा और इफ़ेक्टिव तरीका है, वरना कार्डबोर्ड का कोई इस तरीके का बॉक्स आप ले सकते हैं, शूज़ वगैरह के बॉक्स होते हैं। थोड़े से जो विंटर के कपड़े हैं वो मैंने निकाल दिए हैं, क्योंकि अब थोड़ी सर्दियाँ, सर्दी होने लगी है तो इसलिए वो निकाल दिए, वो भी मैंने हैंग ही कर दिए हैं और नॉर्मल कपड़े मैंने नीचे रख दिए हैं। तो कुछ इस तरीके से मैंने बच्चों की जो अलमारी है ऑर्गेनाइज़ करी है। दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। सबसे नीचे वाला जो मेरा शेल्फ़ है, इसमें मैंने बच्चों का एक गेम है, थोड़े कलर्स वगैरह जो कि बहुत कम वो यूज़ करते हैं या फिर जब भी यूज़ करेंगे तो आराम से निकाल लेंगे, फ्रंट पे ही मैंने रखा है। और पीछे थोड़ा सा ऐसा सामान रख दिया है जो बहुत ही कम रेयरली यूज़ होता है। तो इस तरीके से सारी अलमारी ऑर्गेनाइज कर दी है। अब जो गर्मियों के कपड़े हैं उनको मैंने थैले में डाल के और उनको रख दिया है, जिससे कि अब वो <laughs> जब गर्मी आएंगी ना तभी निकलेंगे, अभी उनकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो ये देखिए, ये पूरी अलमारी इस तरीके से ऑर्गेनाइज हो गई है। अभी चाहे कितने भी कपड़े सर्दियों के आप इसमें रख सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। Bye bye.